काले चने की बात होते ही Mumbai ki Chatpati chanachaat याद आ जाती है। तो आज हम बनाएंगे वही चटपटी चाट थोड़े से हेल्दी स्टाइल में। हेलो दोस्तों, मैं हूँ रितु, टेस्टी एंड हेल्दी में आपका स्वागत है। चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैंने एक कप kalachana ओवरनाइट सोक करके हल्का सा नमक डालकर उबाल कर ले लिया है। साथ में एक मीडियम साइज़ का प्याज, एक मीडियम साइज़ का टमाटर, एक खीरा और दो हरी मिर्ची को बारीक काट लिया है और थोड़ा सा धनिया भी मैंने बारीक कटा हुआ ले लिया है। गैस पर कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक tablespoon oil, half teaspoon जीरा और उबला हुआ kalachana डालकर थोड़ी देर के लिए हम उसे फ्राई कर लेंगे। फिर इसमें हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून काला नमक पाउडर, हाफ टी स्पून चाट मसाला डालकर अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसे तीन चार मिनट के लिए लिड लगाकर छोड़ देंगे ताकि सारे मसाले इसमें अच्छी तरह से अब्जॉर्ब हो जाएं और फिर लिड खोलकर हम इसे अच्छी तरह से चलाएंगे और ठंडा होने देंगे। ठंडा होने पर इसमें टमाटर, कटा हुआ प्याज, खीरा, हरी मिर्च और धनिया डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अब हमारी चटपटी चना चाट सर्व करने के लिए तैयार है। तो आप भी बनाइए, खाइए और मज़े करिए। Thank you.